सो गाइज जास की वोड़ों हम बात करने वाले हैं इंफिनुक्स होट 25 जी डिवाइस के अंदर आप जो है स्क्रीन लोक साउंड का यूज कैसे कर सकते हो यहां पर तो हमारी स्क्रीन लोक होती है यहां पर तो हमें एक साउंड सुनाई देता है जो pop up sound होता है आप उसे लगा सकते हो अपने फोन के अंदर भी अगर आपकी स्क्रीन लोक होने पर आपको sound चाहिए तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है अपने phone setting के अंदर settings हमारी यहां पर एक बार इसको open करेंगे इस तरह से home interface आएगा स्क्रोल करके नीचे आना sound and vibration के एक settings मिल जाता है ज़स्ट एक बार इसको click करना है आपके पास यहां पर media, alarms, ringtones ऐसे options आएंगे अगर आपको ringtone हो गएरा change करना है तो no doubt आप यहीं से स्क्रोल करके नीचे आएंगे तो advanced setting के एक option मिल जाता है एक बार आप इसको press करेंगे यहां पर देखो dial pad tone screen locking sound second number पर हमें मिल जाता है और charging sound भी यहीं से लगा सकते हो touch sound भी आप यहीं से लगा सकते हो screen को touch करते हो तो sound करता है charging पर connect करोगे phone को तब भी sound करेगा और screen lock sound जो है इसको on करेंगे जभी screen lock होगी एक sound सुनाई जैती है काफी लोगों को यह boring लगता है अगर आपको इस तरीके से on है आपको दिक्कत होती है इससे तो आप इसको off कर सकते हो अगर आपको on करना है तो आप यहीं से आज के इसको on कर सकते हो dialpad tone है, अगर आप च्छाहे तो dial pad tone कर सकते हो, जहांसब आप numbers को dial करते हो, वह पर आवास आती है अगर इसको on करना है, तो आप on कर सकते हो, मैं इसको बंद कर के रखता हूँ क्योंकि रात में झावाँ में dial करते हो, क्यों कोई भी number तो sound sound starts होती है उसकी तो नो डाउट क्या कर रहे हैं सामने वाले को पता सल सकता है अगर आप रात के समय सोये हैं तो disturbing लोगों को हो सकती है तो ऐसे में आप मैं इसको बंद करके रखता हूं बागी सारे options समारे चालू रहते हैं आप अगर screen locking time को use करना चाहें sound को तो आप कर सकते हैं आई आप गाईस समझेंगे कैसी यूज़ करना है फिर भी कोई confusing होती है इसके recording comment सक्सम नीचे है आप हमें comment कर सकते हैं या इस्ट्रग्राम पर आ सकते हैं handle nature discussion में मिल जाएगा